Hello friends, welcome to positive thinking. Positive thinking में आपका स्वागत है। तो चलिए जब बात करते हैं आज एक पॉडकास्ट पर। वो कहते हैं ना कि नकल के लिए भी अकल चाहिए, लेकिन कुछ लोग जो हैं बिना अकल लगा ही नकल करते हैं और वो गलत चीज़ फिर लेकर के आते हैं। जैसे कि होता था ना हमारी क्लास में, जैसा स्टूडेंट लाइफ में बहुत लोगों ने देखा होगा, बच्चे होते हैं तो वो रिलाई करते हैं किसी पर कि हम उसकी कॉपी करेंगे। अब भाई जिसकी कॉपी कर रहे हैं अगर वो फेल हो गया तो आप भी गए। तो अपनी भी मेहनत करनी चाहिए, हमेशा दूसरों पर ही रिलाई नहीं करना चाहिए। कॉपी करो लेकिन कम से कम अपना ब्रेन तो यूज़ करो। बिना ब्रेन यूज़ किए कॉपी करोगे तो फिर तो फेल ही होगे। तो मैं बात कर रही हूँ जैसा कि कोल्ड कॉफ़ी ने अभी एक पॉडकास्ट अपलोड किया था प्रोनाउंसिएशन को लेकर के। तो देखिए उन्होंने नकल किया पर अपना अकल इस्तेमाल नहीं किया। वो गई रेडिट पर, एज़ यूजुअल वो रेडिट पर जाती हैं, वहाँ का एक एक पॉइंट डिट्टो वो उठाती हैं और कॉपी पेस्ट मारती हैं। बट कभी कभार अकल भी लगा लिया करें, क्योंकि फेल होने के चांसेस, देखिए आप कॉपी कर रहे हैं, आप नकल कर रहे हैं तो देखिए आप पास तो हो जाएंगे, लेकिन कभी कभार ऐसा भी हो सकता है अगर लक ने साथ नहीं दिया तो फेल हो फेल भी हो सकते हैं। तो कुछ तो दिमाग यूज़ करें। कोल्ड कॉफ़ी अपना ये प्रोनाउंसिएशन की जो बात हो रही है तो अपना होमवर्क तो कर लेती हैं पहले, आप कुछ तो होमवर्क कर लेती। सबा ने गलत क्या प्रोनाउंस किया, पहले जाती रिसर्च करती, मतलब अगर रेडिट पर डिस्कस हो गया तो हमको भी सेम वही पॉइंट बनाना है, क्योंकि कंटेंट तो हमारे पास है नहीं, लेकिन हम रेडिट पर डिस्कस हुआ है तो हम तो बनाएंगे इस पर पॉडकास्ट। भाई बैठे बैठे हमें मटेरियल मिल रहा है तो हम क्यों ही मेहनत करें। और मुझे ये समझ में नहीं आता कि लोग पता नहीं क्या कैसे उनको एडमायर करते हैं कोल्ड कॉफ़ी को। एक तो ख़ुद की प्रोनाउंसिएशन उनकी इतनी बकवास है, हालांकि मुझे बोलना नहीं चाहिए because I am no one to जज एनी वन, ठीक है, लेकिन वो इतना जो ज्ञान दे रही हैं भैया, तो अपने कॉलर में भी तो झांको पहले। आपकी प्रोनाउंसिएशन, आपने जैसा एडमिट किया कि मेरी प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है, तो जब खुद में आप में वो कमी है तो आप दूसरों की कमियां कैसे बार बार बता सकती हो। और for your kind information, cold coffee उन्होंने बिल्कुल गलत प्रोनाउंस नहीं किया था, बिल्कुल सही प्रोनाउंसिएशन थी। कुछ और भी कुट कुट कुछ और ही बोला जाता है। उसके दो वर्ड्स हैं, फ्रेंच क्या फ्रेंच में भी बोला जाता है और इंग्लिश में भी बोला जाता है। बट लेकिन आपको होमवर्क तो करना था नहीं, आपको तो बस कॉपी पेस्ट करना था, नकल करनी थी, नकल पे आप रिलाई करती हैं तो आपको तो वही करना था। और सबसे बड़ी बात, अगर उस स्टोर की ओनर ही, अगर उस स्टोर की ओनर को ही कोई दिक्कत नहीं है, उनके ब्रांड को वो प्रमोट कर रही है और वो गलत ही प्रोनाउंस कर रही है, तो who the hell you are, आप कौन होती हैं बोलने वाले। अरे भाई मेरे घर में मैं किसी को बुला रही हूँ, वो मेरे लिए बुरा बोले अच्छा बोले, आप कौन होती हैं बोलने वाली। मतलब स्टोर के ओनर को कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये सो कॉल्ड एंटी ब्राहिम्स हैं, इनको इशू है, इनको प्रॉब्लम है। जब वो स्टोर की ओनर खुद ही डिफेंड कर रही है और वो खुद ही बोल रही है कि हाँ उसने सही बोला, तो फिर आपको क्या इशू है।
आपको क्या दिक्कत है? दिक्कत ये है कि फिर आप रोटियाँ कैसे सेकेंगी? प्रॉब्लम ये है ना कि आपको तो रोटी सेकनी है, आपको तो व्यूज़ कमाने हैं, सब्सक्राइबर्स लेने हैं और अपने चैनल को मोनेटाइज करके कमाना है। भले ही वो पुल डाउन करके कमाएँ, चलेगा। मतलब सोते कैसे होंगे ये लोग? आप जनाब और Sahiba और मैडम के बारे में इतना बोलते हैं, आप लोगों को कैसे नींद आती होगी? किसी को कॉन्टिन्यूसली आप लोग पुल डाउन कर रहे हैं, उनके बारे में बुरा बोल करके मतलब आपको नींद आती है अच्छे से आप लोगों को? मुझे तो ये समझ में नहीं आता। देखिए, मैंने पहले भी कहा, आप लॉजिक वाली बात बोलें, सही बात बोलें, मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं, बट प्रॉब्लम ये है कि आप हर एक बात पर, मुझे लगता है कुछ दिनों में आप ये भी पॉडकास्ट लेकर आएंगे जो इसराइल और पैलेस्टीन का वॉर चल रहा है, उसमें जनाब और Sahiba का ही रोल है, क्योंकि आप लोगों को तो हर चीज़ से आदत हो गई है, हर चीज़ को फिंगर पॉइंटिंग करने की आदत हो गई है। अब स्टोर ओनर को भी आप बकवास बोल रही हैं। हाँ, आपने कहा कोल्ड कॉफ़ी, आपने कहा कि स्टोर ओनर इतनी बकवास है कि कस्टमर से वो गलत तरीके से बात करती है। सॉरी, कमेंट सेक्शन में जा कर के जो कमेंट करें वो उसके कस्टमर तो है नहीं, तो अगर वो उन्हें वो जवाब दे रही है तो क्या वो ख़राब हो गई? मतलब अगर ख़ुद को डिफेंड कोई करता है तो वो ख़राब है, और अगर वो डिफेंड नहीं करता है कोई इंसान अपने आप को तो इसमें वो कमी है, इसलिए वो क्या ही डिफेंड करेगा according to you cold coffee. या फिर जो और भी रिएक्शन चैनल्स हैं जो पॉडकास्ट बनाते हैं, चाय कॉफ़ी जो भी हैं, मैं उनसे ये क्वेश्चन करती हूँ, मतलब हर चीज़ पर आप लोग बोलोगे? और कोल्ड कॉफ़ी कुछ तो होमवर्क कर लो, जब तुम्हारे प्रोनाउंसिएशन की तुम खुद प्रोनाउंसिएशन में बीपीएल हो तो फिर तुम दूसरे को कैसे जज कर सकते हो? वो भी वो भी उसने सही ही प्रोनाउंस किया है, लेकिन क्योंकि किसी और सब्जेक्ट पर ये डिस्कस हुआ है, आपको उस पर पॉडकास्ट बनाना है। नेक्स्ट पॉइंट, आपने बोला कि आप भी उस स्टोर पर गई थी, फिर आपने बोला कि वो जो ढाबे पर Sahiba गई थी वहाँ भी आप गई थी, तो घूमना, खाना, शॉपिंग ये आप भी तो कर रही हैं, तो फिर आप सिर्फ Sahiba को ही क्यों जज कर रही हैं? क्योंकि जितनी बार Sahiba बताती है कि मैं यहाँ गई, आप उसका रिव्यू देने पहुँच जाती है कि हाँ यहाँ का बकवास खाना है, आप भगवान कलेक्शन भी गई हैं, फिर फिर आप Sahiba को कैसे जज करें? क्योंकि घूम खा और ब्ला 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 ज्ञान देने का काम भी आप भी कर रही हैं, तो फिर आप Sahiba को किस बेसिस पे जज करती हैं? मतलब हम खुद वही काम कर रहे हैं, लेकिन हमको आदत है दूसरों को गिराने की, दूसरों को नीचा दिखाने की, तो हम तो वो काम करेंगे क्योंकि हमारे पैसे जो बन रहे हैं भाई, अब कैसे भी बने, हमारे तो पैसे बन रहे हैं। एटलीस्ट एटलीस्ट जो इब्राहिम्स है ना, वो किसी को पुल डाउन करके नहीं अर्न कर रहे, वो जो भी कर रहे हैं, जो भी दिखा रहे हैं, वो किसी को लेकिन पुल डाउन नहीं कर रहे, किसी को गंदा नहीं बोल रहे, आप लोगों के जैसे नहीं कि किसी को गंदा बोल करके अर्न कर रहे हैं। तो थोड़ा तो कुछ तो कुछ तो वो करो, कुछ तो ह्यूमैनिटी दिखाओ। मुझे तो समझ नहीं आता।
और मैं बात करती हूँ अब दूसरे पॉइंट पर कि बैकबोन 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 क्यों भाई? हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे के बैकबोन नहीं होते। मतलब आप लोग क्या चाहते हो? मतलब आप मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी चाहते हो? पेट्रियार्की पेट्रियार्की के अगेंस्ट इतनी बातें करते हो और आप लोग पेट्रियार्की को ही प्रमोट कर रहे हो कि हस्बैंड कमाए और औरत को एकदम दबा करके रखे। क्यों? अगर कोई हस्बैंड अपने वाइफ को बैकबोन कह रहा है, यानी सिर्फ आप चाहते हो कि वाइफ ही बैकबोन कहे हस्बैंड को, क्योंकि वो अर्न कर रहा है, लेकिन हस्बैंड नहीं कह सकता कि वो उसकी वाइफ उसकी अर्न कर रही है तो वो उसकी बैकबोन है। मतलब किस ज़माने में रह रहे हो आप? आप पेट्रियार्की को प्रमोट कर रहे हो? एक तरफ कोई और रिएक्शन चैनल पॉडकास्ट बनाता है पेट्रियार्की के बारे में, दूसरी तरफ दूसरा रिएक्शन चैनल पेट्रियार्की को ही प्रमोट कर रहा है। मतलब आप लोग अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग पेट्रियार्की और मेट्रियार्की करते रहते हो। कुछ get a life, get a life. और हाँ, एक पॉडकास्ट चैनल और है जो चाय चाय है जो आप बार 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 इस पॉइंट को क्यों रेस कर रहे हो कि दीपिका ने दूसरी मैरिज की, दूसरी मैरिज की, दूसरी मैरिज की। आपको क्या दिक्कत है? मुझे ये समझ में नहीं आता आपको क्या इशू है। जब उनके पार्टनर ने आज तक कुछ नहीं बोला, उनके पार्टनर ने आके नहीं बताया कि दीपिका ने चीट किया है या नहीं किया है, उनकी फैमिली से आकर किसी ने नहीं बोला, तो आप कैसे बोल सकती हैं? आप और आप क्यों बोल रही हैं? मतलब मुझे तो समझ नहीं आता, आप लोग तो किसी को मूव ऑन करने नहीं दोगे, आप लोग तो पागल कर दोगे किसी को भी। मतलब कोई, हम में से कोई भी नहीं जानता कि रियलिटी क्या है। और अगर आप जानती हैं, चाहे स्पेशली मैं आपके लिए बोल रही हूँ ये बात, अगर आप रियलिटी जानती हैं तो आप विथ प्रूफ आप आइए और बताइए, ताकि ये डिस्कशन ही ख़त्म हो जाए। बट नहीं, आप नहीं करेंगे, क्योंकि डिस्कशन अगर ख़त्म हुई तो फिर आप पॉडकास्ट कैसे बनाएंगे, फिर आप अर्न कैसे करेंगी? मुझे ये समझ में नहीं आता। अगर कोई लड़की मूव ऑन करती है तो आप तो मतलब उस चीज़ को आप गलत वे में शो कर रही हैं। आप बार बार ज्योति मौर्य का एग्जाम्पल देती हैं। इट्स सौ सौ मेन में, सौ जो मेन है सोसाइटी में, वो ऐसा रेगुलर बेसिस पर करते हैं। आपने एक पॉडकास्ट नहीं लाया कि ऐसा नहीं करना चाहिए। चलें चलें ठीक है, आप व्लॉग, किसी के व्लॉग्स को देख करके आप पॉडकास्ट बनाती हैं, तो क्या आप सोसाइटी में जो इशू चल रहा है आप इसको एड्रेस नहीं कर सकती हैं? आप नहीं बोल सकती हैं? सिर्फ एक ज्योति मौर्य का केस आया तो आप लोग इतना मतलब उसको इतना हाइप देने लगी। सौ अगर मर्द अगर ये काम करता है तो एक भी पॉडकास्ट नहीं आता, लेकिन एक औरत ने किया तो आप पॉडकास्ट लेकर के आ जाती हैं और आप प्रीच करने लग जाती हैं, ज्ञान देने लग जाती हैं।
आप जान रही हैं क्या रियलिटी है? अगर उनके पार्टनर ने अब तक कुछ नहीं बोला, ये एक बहुत सोचने वाली बात है कि दीपिका ने नेशनल टेलीविज़न पर आकर के अपने पार्टनर को बोला और पार्टनर ने कुछ भी उसका रिप्लाई नहीं किया। जैसा कि आप बोलते हैं कि अगर सच्चाई नहीं है, अगर सच्चाई नहीं है तो ये इब्राहिम रैंट वीडियोस लेकर के और क्लियरिटी दे। तो वैसे ही मैं आपसे ये पूछती हूँ कि जब दीपिका ने ये बात नेशनल टेलीविज़न पर कही तो एक ना एक क्लियरिटी तो आनी चाहिए थी ना उनके एक्स पार्टनर से या फिर उनकी फैमिली से, कुछ ना कुछ तो क्लियरिटी आती। अगर दीपिका कॉन्टिन्यूसली ये बात बोल रही हैं तो एक भी अगर उधर से उनके पार्टनर की तरफ से एक भी रिप्लाई नहीं आ रहा है तो फिर आप कौन होती हैं बोलने वाले उनके बिहाफ पर, जब उनके पार्टनर ने आज तक कुछ नहीं बोला? मतलब आप, आप तो दूसरी मैरिज को सक्सेसफुल ही नहीं होने देंगी, आप तो अच्छे अच्छे घर को तोड़ देंगी। कोई लड़की अगर मूव ऑन करना चाहती है, वो अपने पास्ट से हटना चाहती, देखिए हम में से किसी को नहीं पता पास्ट में क्या हुआ था, कौन किसको चीट किया था, किस में क्या था, लेकिन आप तो जज कर रही हैं, आप तो मूव ऑन करने नहीं दे रही हैं। सो गेट अ लाइफ। मतलब आप एक लेडी होकर के दूसरी लेडी के लिए ऐसा बोलेंगे, मुझे आपसे तो एटलीस्ट चाहिए उम्मीद नहीं थी, क्योंकि आप मुझे एजुकेटेड साउंड लग साउंड करती हैं, बट आप भी एकदम ये टुच्चे टॉपिक्स पर आप पॉडकास्ट बनाती हैं। पॉडकास्ट बनाने के लिए बहुत कुछ है। देखिए आप जो आपके पॉडकास्ट बहुत सारे अच्छे भी होते हैं, मैंने उस चीज़ पर कभी पॉइंट रेज नहीं किया, बट इन सब चीज़ों पर और एक ही चीज़ को बार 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 बार, इससे पहले भी आप इस चीज़ पर पॉडकास्ट बना चुकी हैं, फिर, फिर आपको क्योंकि आपको कोई पॉइंट नहीं मिल रहा तो आप कुछ भी बोलेंगी। सही कहा जाता है, औरत ही औरत की दुश्मन होती है। होप आप सब मेरी बातों से अग्री करते हो। प्लीज़ शेयर कीजिएगा। Do like and subscribe my channel. Bye bye.